नमस्कार, jantv में स्वागत है आपका। मैं हूं योगेंद्र और आप देख रहे हैं Ek mulakat. Ek mulakat में हमारे साथ मौजूद हैं राजस्थान के पूर्व गृह मंत्री गुलाब चंद जी कटारिया साहब। कटारिया साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद आपका।
कटारिया साहब, दर्शकों की भी जिज्ञासा है, हम भी जानना चाहते हैं, आपने राजनीति का फील्ड क्यों चुना?
मैंने नहीं चुना, मैं तो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ में एक कार्यकर्ता के नाते एक राष्ट्रीय संगठन में काम करना मैंने उन्नीस सौ इकसठ से प्रारंभ किया और लगातार मैं उसी में काम कर रहा था। बाद में विद्यार्थी परिषद का मुझे काम दिया तो तिहत्तर से लेकर पिचहत्तर तक मैंने विद्यार्थी परिषद का काम किया। इमरजेंसी लगने के बाद जेल में चले गए और जब जेल से निकले तब संघ ने ये सोचा कि इसको राजनीति में भेजना चाहिए, तो मुझे पहली बार सित्तोत्तर में एक नए आदमी को उस समय राजनीति में संघ की योजना से मुझे राजनीति में भेजा गया और तब से मैं काम कर रहा हूँ।
जी, संघ में आप संघ से जुड़े रहे हैं शुरू से, क्या किससे प्रेरणा मिली कि संघ में आपको काम करना है?
संघ का प्रेरणा का जो आधार था, संघ में काम करने वाले लोगों का जो जीवन थी, जो सादगी थी, जो राष्ट्र के प्रति प्रेम था, जो अपनी सारी शिक्षा दीक्षा पूरी करने के बाद भी इस राष्ट्रीय कार्य के लिए अपना घर बार छोड़कर संघ का प्रचारक बनकर गांव-गांव घूम करके लोगों में राष्ट्रभक्ति जगाने का जो प्रयत्न वो लोग करते थे, उससे बचपन में ये लगता था कि वास्तव में ये लोग विशेष प्रकार के समर्पण भावना लोग हैं। उनको देखकर, उनकी सादगी देखकर, उनका समर्पण देख करके लगा कि इस राष्ट्रीय कार्य में हमको भी जुटना चाहिए।
कटारिया साहब, यहाँ एक जानना चाहूँगा मैं एक बात आपसे। आपने इतना लंबा सफ़र तय किया है, इमरजेंसी से पहले से आप राजनीति में एक तरह से, क्योंकि वहाँ की सब आधारभूत जो स्थितियाँ हैं सब देख चुके हैं, आज की जो परिस्थितियाँ यहाँ तक का आपने जो सफ़र तय किया है, क्या बदलाव देख रहे हैं आप?
बिल्कुल, मैं ऐसे लगता था कि उसने में राजनेता और राजनीतिक पार्टियों का अपना कुछ देश के प्रति, पार्टी के प्रति एक समर्पण भाव था, नेता के प्रति एक सम्मान था। नेता जो काम करता था वो राष्ट्र के लिए, समाज का ध्यान रख के करता था। अब कभी छोटी मोटी भूल भी करता था तो अति इतनी सामान्य कि जिसको भी उसके करते समय डर लगता था। लेकिन दुर्भाग्य यह है कि पिछले नब्बे के दशक के बाद राजनीति में जिस प्रकार की गिरावट आ रही है, जिस प्रकार का व्यक्ति अपने आप को सुसज्जित करने के लिए पैसे का जिस प्रकार से एकत्र करने का उसका एक भूख जगी है, और एक लगा है कि मैं और मेरे मिलने वाले लोग ही विभिन्न पदों पर आए, तो हमने जो है राजनीति को नीचे गिराने का काम नब्बे के बाद ये मुझे जो अनुभव हुआ वो शुरू हुआ। और मैं सोचता हूँ कि अब समर्पण नहीं है, अब ये एक व्यवसाय बन गया है, एक परिवार को पालने का साधन बन गया है, ये अब राष्ट्र सेवा का आधार नहीं रहा है। लगता है कि व्यक्ति अपनी सेवा में और अपने लोगों की सेवा में ज़्यादा तल्लीन हो गया। तो ये स्थिति केवल कांग्रेस में नहीं, दूसरी राजनीतिक पार्टियों में भी अब ये कम या ज़्यादा दिखाई देने लगी है। उसका मन में दुख ज़रूर होता है।
कटारिया साहब, यहाँ एक बात जानना चाहूँगा कि आपने बताई ये तो अब राष्ट्रवाद से हटकर के आदमी व्यक्तिवाद पे आ गया है, इस वजह से राजनीति में पतन की ओर है। आपने सत्ता भी देखी है, ये तो आपने बात बताई एक विचारधारा की। दूसरी बात हम बात करें, आपने सत्ता में आप भी रहे हैं, वर्तमान सत्ता भी है, पहले भी सरकारें आई हैं, इनमें भी किस तरह का अंतर देख रहे हैं आप?
वो जितना गिरावट कांग्रेस पार्टी का इन वर्षों में हुआ है उस तुलना में तो हमारी पार्टी नहीं के बराबर है। लेकिन फिर भी मैं ये दावे के साथ नहीं कह सकता हूँ जो कभी मैं कहा करता था। मैं हमेशा अपने भाषण में अटल जी का, आडवाणी जी का, भैरव सिंह जी का, भंडारी जी का उदाहरण देख के कहता था, किसी की माँ ने दूध पिलाया तो एक पाई का इल्ज़ाम लगा के बताओ। आज हमें वो बोलते समय अपना स्वयं का मन ही हमको कचोटता है कि बोलते हैं जो बोलेंगे तो कोई हमको टोक तो नहीं देगा। तो निश्चित रूप से जो गिरावट है वो दिखने लगी है और उसके कारण से मन को कभी-कभी लगता है कि इस राजनीति को अब छोड़कर कोई और समाज सेवा का काम को अपना लेना चाहिए, क्योंकि अब इसमें सुधार करना शायद हो सकता है, मुमकिन नहीं लगता है।
लेकिन आप ये बताएं कि अगर मान लो सब राजनीति में निश्चित रूप से जैसे एक पहल की जा रही है कि अच्छे लोगों की ज़रूरत है तभी सुधार होगा, तो किसी को पहल करनी चाहिए कि क्योंकि स्वच्छ वातावरण देश के लिए बहुत ज़रूरी है।
देखो, ये जो परिवर्तन जो आएगा ना, ये राजनीति की गिरावट में केवल राजनीतिक पार्टियों को ही मैं दोषी नहीं मानता हूँ। इस देश का दुर्भाग्य ये है कि जो जनता हम लोगों को बनाती है उसके मन में भी अपने को वोट देते समय न तो उसको देश चिंता, देश के बारे में चिंता रहती है, न पार्टी और उस आदमी के करेक्टर के बारे में, उसकी वाह के बारे में रहते हैं। वो भी किसी न किसी का, मैं इसका जाति का हूँ इसलिए वोट दूंगा, मैं ये मित्र है इसलिए वोट दूंगा, ये मेरे गांव का पड़ोसी है इसलिए वोट दूंगा। तो उसके कारण से सच में इस देश के लोकतंत्र में मत किसे देना चाहिए, ये शिक्षण पैंसठ वर्ष में किसी ने करने का प्रयास नहीं किया। इसलिए जनता में वो जो उठाव आना चाहिए वो नहीं आया। जनता इसकी भूखी तो है, आज भी इस देश में अच्छाई के प्रति लोगों की श्रद्धा है, लोग आज भी उसे चाहते हैं। और इसी कारण से जो है ना, आपने देखा होगा अन्ना की एक छोटी सी बात पर सारा देश खड़ा हुआ। इसका मतलब ये तो है कि इस देश में बीज के रूप में आज भी अच्छाई, ईमानदारी, सादगी, समर्पण ये आज भी जिंदा है। ये ज़रूर है कि उसको खाद बीज देने वाले लोग जितने चाहिए उतनी परिमाण में नहीं रहने के कारण से वो कमज़ोर पड़ा है।
कटारिया साहब, यहाँ एक मेरा सवाल है आपसे। आपने बताया अन्ना की जो चर्चा की उसी से जुड़ा हुआ सवाल है। जेपी के बाद में, जेपी के आंदोलन से आप लोग भी जुड़े रहे हैं उस वक्त, उसके बाद में अगर किसी के एक आवाज़ पे अगर कहीं देश में जागरूकता आई तो अन्ना की वजह से गत वर्ष की हम बात करें तो वहाँ से जंतर मंतर पे जब उन्होंने ऐलान किया, अन्ना ने पार्टी का ऐलान किया है और उन्होंने कहा कि विकल्प के रूप में अब एक स्वच्छ राजनीति की ज़रूरत है तो हम विकल्प के रूप में आएंगे और देश में जाएंगे। अगर अन्ना पार्टी बनाते हैं तो आपका क्या मानना है उसमें?
मैं सोचता हूँ अन्य के जीवन की सबसे बड़ी भूल होगी राजनीतिक पार्टी बना करके और अच्छे लोगों को ढूंढ करके और ऐसी राजनीतिक पार्टी को खड़ी कर देना, अन्ना शायद किसी भ्रम में होगा। जो काम डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी और दीनदयाल उपाध्याय और उनकी टीमों ने जिस समर्पण भाव से इस देश में राजनीतिक पार्टियों को, कार्यकर्ताओं को गढ़ने का प्रयास किया और हजारों लाखों कार्यकर्ता बनाए, और उसका परिणाम भी पिछली कई गवर्नमेंट में जो भी जनसंघ के या बीजेपी के लोग इन पदों पर आए, उन्होंने अपने चरित्र से इस बात को प्रमाणित किया। लेकिन धीरे धीरे उसमें भी गिरावट आई। तो मैं सोचता हूँ अन्ना जी के पास तो आज की तारीख में गिने चुने लोग भी नहीं हैं जो इस आधार पर किसी राजनीतिक पार्टी को खड़ी कर दें। न उनके पास कोई ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है कि वो अच्छे लोग ढूंढेंगे कहाँ से, है तो इसी समाज में से ढूंढेंगे। और राजनीति में जो आने वाले लोग हैं वो पता नहीं किस किस गलियारे से आकर के इस पर बैठ जाते हैं। उस समय किसी थर्मामीटर से नहीं नापा जा सकता है कि ये कैसा निकलेगा कैसा नहीं निकलेगा। जब जिनके पास अभी व्यक्ति नहीं है, व्यक्ति निर्माण का कोई आधार ही नहीं है, तो वो व्यक्ति राजनीतिक पार्टी के आधार पर इस देश की इस समय की जो परिस्थितियां उसकी चुनौती का मुकाबला करेंगे, बिल्कुल असंभव है। मेरे हिसाब से आने वाले चुनाव के पहले पहले ये स्वयं टूट के बिखर जाएंगे इनके पास, क्योंकि हर आदमी चाहता है राज का मजा लेना, कौन नहीं चाहता है। अच्छी से अच्छी पार्टियों में भी लोग घुसने का जब प्रयास करते हैं तो तुम्हारे यहाँ तो बिल्कुल एकदम नई जाजम बिछ रही है, कौन आकर के बैठ जाएगा, इसका कोई अंदाज भी नहीं लगेगा। तो ये भ्रम है। मैंने सोचा है उन्होंने जीवन में सबसे बड़ी भूल की। अगर जयप्रकाश नारायण ने आंदोलन किया तो स्वयं ने गद्दी का इच्छा नहीं रखी और उसके कारण से उन्होंने उस आंदोलन को अंदर एक प्रेरणा देने की ताकत बनी रही।
मजबूती के साथ
जब प्रेरणा का कोई जो है आपका पावर हाउस ही ख़त्म हो रहा है और वो स्वयं राज में जाकर के सुधार करने का प्रयास करेंगे तो मैं सोचता हूँ मुझे तो असफल होगा, निश्चित लगता है।
कटारिया साहब, भ्रष्टाचार देश के सामने बहुत बड़ा एक चैलेंज है, इससे कैसे निजात मिल पाएगी?
देखो, भ्रष्टाचार का कारण ही जो है मुख्य रूप से, एक तो हमारा जो चुनावी जो तरीका है इसमें हमें आमूलचूल परिवर्तन करना पड़ेगा। भ्रष्टाचार का एक बहुत बड़ा कारण ये है कि जिस प्रकार से इतना अधिक धन खर्च करके चुनाव लोग जीतने का प्रयास करते हैं, तो निश्चित रूप से जिनसे वो पैसा लाते हैं उनको भी प्रोटेक्ट करना पड़ता है। जो लोग इनको पैसा देते हैं वो कोई अच्छे साधनों से इकट्ठा किया हुआ पैसा तो नहीं देते हैं, वो कहीं न कहीं सरकार से लाभ उठा करके सरकार को ही चुना लगा करके और फिर राजनेताओं का पैसा देते हैं और फिर अपना प्रभुत्व कायम करके राजनेता को अपने अनुसार चलाने का प्रयास करते हैं। तो वास्तव में इस भ्रष्टाचार के अगर इस दानव से लड़ना होगा तो जनता को ही इस बारे में अपना विचार, एक बार गलती हो सकती है किसी को एमएलए एमपी बना देना, लेकिन उसके पाँच साल के कार्यकाल का ठीक प्रकार से विश्लेषण किए बिना दोबारा उसे बना देना, ये निश्चित रूप से सबसे बड़ी भूल है। पहली बार कोई अनजान आदमी भी गलत आ सकता है, लेकिन उसको बार बार चुन करके और ऊंचे से ऊंचे पदों पर ले जाकर फिर उसको जिस प्रकार की गिरावट दिखती है, इसका इंतज़ाम तो कहीं न कहीं राजनीतिक पार्टियों को भी अपने सिलेक्शन करने में भी इसको बहुत गहराई से देखना पड़ेगा। चुनाव हारे या जीते, लेकिन अच्छे लोगों को लेकर, अच्छे विचारों को लेकर अगर अपन टिकट का वितरण करेंगे तो मैं सोचता हूँ सुधार आएगा। लेकिन केवल जीतने के लिए कौन सी जाति का समीकरण बैठता है, कौन सा वोट का समीकरण बैठ रहा है, कौन से पास पैसा है, किसके पास साधन है, जब ये मापदंड किसी को टिकट देने के बनेंगे तो उसका परिणाम यही आने वाला है। और जनता भी जब पैसा और दारू और इसके आधार पर जनता का लोकतंत्र का चुनाव करेंगे और चुनाव जीतेंगे तो निश्चित रूप से फिर इसमें से इसमें से बुराई ही पैदा होगी।
तो अच्छे लोगों की उम्मीद नहीं की जा सकती।
और हमारे देश में दुर्भाग्य से इतने वर्षों के चुनाव में ये निरंतर गिरावट आती गई और उसका परिणाम आज देश भ्रष्टाचार के रूप में भुगत रहा है।
कटारिया साहब, यहाँ एक मेरा सवाल और है। ये बात अक्सर कही जाती है कि अच्छे लोगों को चुना जाए। आप तो खुद भी टिकट बांटने वाला जो एक कमेटी होती है पार्टी की, उसमें भी रहे हुए हैं। कई बार स्थिति स्थितियाँ बनती हैं कि अपन बात करें चाहे नीचे के स्तर से और सांसद के चुनाव तक की, जो अच्छे विचार हैं आपके भी हैं और भी लोग इस तरह की बात कहते हैं, उनके विचारों को कितना तवज्जो मिल पाता है जब सिलेक्शन का समय होता है?
देखो, क्या है कि सामान्यतः सिलेक्शन में पहले विचारधारा और व्यक्ति की प्राथमिकता रहती थी, लेकिन जब से ये राज का शौक पैदा हुआ है कि हमें तो कैसे भी करके सरकार बनानी है, जब हमारा ध्येय सरकार बनाने का हो गया तो हमारे सारे गुण माइनस हो गए। पहले हम सरकार बनाने के लिए चुनाव नहीं लड़ते थे, हम अपनी विचारधारा को स्थापित करने के लिए चुनाव लड़ते थे, तो हम अच्छा सिलेक्शन करते थे, अच्छे लोगों को लाते थे। लेकिन दुर्भाग्य ये है कि अब सबका सोचना ये है कि राज होगा तो सब कुछ होगा, विचारधारा गौण हो गई और राज प्रमुख हो गया, तो उसके कारण से ये सारी बुराई आना स्वाभाविक है। राज हमारा आए या ना आए, लेकिन हम अच्छे लोगों को चुनाव में उतार करके चुनाव लड़ेंगे, हार जाएंगे तो अगली बार फिर लड़ेंगे। इस विचार की जो कमजोरी आई उसके कारण से बुराइयां और दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। और राजनीति पर पैसे वालों ने, बदमाशों ने आकर के एक तरह से कंट्रोल करना शुरू कर दिया। आज की तो जो जिसके पास मसल पावर है, जिसके पास मनी पावर है, वो राजनीति में आज प्रमुख बन गया।
पैसा है,
और अपन तो देखते हैं कई लोग जेल में रह करके भी चुनाव जीत जाते हैं और देश की जनता वोट दे करके जिता देती है।
जीत रहे हैं।
जिस देश की गिरावट मतदाता के मन की भी इतनी हुई हो उस देश को उठाने के लिए, तो कोई न कोई इसी प्रकार का समर्पित जीवन वाला व्यक्तित्व जब निखर करके बाहर आएगा तो निश्चित रूप से जनता उसका साथ देगी। जनता में कमी नहीं है, उसको लीड करने वाले लोग जिस प्रकार के चाहिए उन लोगों की कमी लगती।
सर, एक अक्सर बात आती है कि ब्यूरोक्रेट्स हैं वो सत्ता पर हावी हो जाते हैं।
निश्चित सही है। कारण क्या था कि पहले जब देश आज़ाद होते ही जो राजनीति में लोग आए थे वो बहुत ब्रिलियंट लोग थे, कई लोग बैरिस्टर थे, कई लोग बहुत अच्छे एजुकेटेड लोग थे और इसके कारण से उनको विषय की पकड़ होती। धीरे धीरे विषय की पकड़ वाले लोग बहुत कम रह गए और इसके कारण से ब्यूरोक्रेट जो है ना, जिस ढंग से भी उस विषय को घुमाते हैं और पढ़ाते हैं, क्योंकि पढ़ने की और पढ़ाने की क्षमता तो अब राजनेताओं में निरंतर घटी है, और जब घटी और आप फाइल को ही नहीं पढ़ सकते और फाइल को ही नहीं समझ सकते हो तो फिर वो आप जैसा समझाएगा वैसे ही आपको निर्णय करना पड़ेगा।
नहीं रही,
तो दुर्भाग्य हमारा ये हुआ कि देश की आज़ादी के समय जिस प्रकार की जॉइंट पर्सनालिटी इस देश की राजनीति में आकर के काम करती थी तो उनका आईक्यू और उनकी पकड़ थी। अब उसमें धीरे धीरे जैसे गिरावट आती जा रही है और हमको जातियों के आधार पर किसी न किसी का वो मंत्रिमंडल में होना आवश्यक है, क्योंकि उसकी जाति के वोट का सवाल है, इसलिए उसमें योग्यता है या नहीं है, उसको ऐसे ही बिठाते थे जो चार लाइन भी नहीं पढ़ सकता और चार लाइन फाइल की नहीं समझ सकता है। लेकिन गोलमा देवी भी जहाँ की मंत्री बन सकती है या राबड़ी देवी जहाँ मुख्यमंत्री बन सकती है, जिस देश का स्तर ये हो गया हो, उस देश में ये राजनीतिक जो ब्यूरोक्रेसी का जो आधिपत्य जमता जा रहा है, उसका एकमात्र कारण ये है कि वो कम से कम पढ़े लिखे लोग हैं, आईक्यू वाले लोग हैं, अच्छी सर्विस से आए हैं, अच्छे सिलेक्शन से आए हैं, तो उनका अपना कैलिबर है।
मुख्यमंत्री बन सकते हैं,
उसकी तुलना में हमारा कैलिबर कमज़ोर हो रहा है। पहले कभी जब मैं विधानसभा में आया तो लगभग पिचासी जो हैं हम वकील लोग थे, मैं सेवेंटी सेवन में जब आया, आज की तारीख में घटते घटते उनकी संख्या घट गई। सच में आज की तारीख में जब कभी भी कोई कानून के लिए कोई बिल आता है या वो पास होता है तो मेरी मुश्किल से दस परसेंट लोग भी उसकी पेचीदगी को नहीं समझते, उसका अर्थ नहीं समझते कि इसमें इस कोमा का अर्थ क्या होगा और इसमें और लगाया तो इसका अर्थ क्या होगा। तो जो आईक्यू की जो कमी आई है उसके कारण से ये जो ब्यूरोक्रेट्स हैं ये निरंतर हावी होते जा रहे हैं। अगर अच्छे आईक्यू के लोग और अच्छे पढ़े लिखे लोग राजनीति में अगर इसी प्रकार से आएँ तो इनको कंट्रोल किया जा सकता है।
आएंगे तो बैलेंस होगा। Ek mulakat में वक्त हो चला एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद जल्द हाजिर होंगे, बने रहिए आप हमारे साथ।